Hello friends, welcome back to our channel Excellence Technology. दोस्तों आज की वीडियो भी काफ़ी खास रहने वाली है, फाइनेंशियल एजुकेशन को बिलोंग करती है और आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो Stimulus package को लेके आ, हमने निकाले हैं और वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं शुरू। तो चलते हैं सीधा न्यूज़ की तरफ। जो ऑफिशियल न्यूज़ है ये न्यूज़ है इकोनॉमिक्स टाइम्स ऑफ इंडिया की। तो उसमें बताया जाता है कि जो मोदी का Stimulus package है वो पाकिस्तान की जीडीपी के बराबर है। तो इसको ये कितना सही है इसको हम थोड़ा डीपली एक बार चेक करते हैं। ये इंडिया की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि इतना बड़ा इकोनॉमिक पैकेज जो है वो दिया गया है और इसका नाम रखा गया है आत्मनिर्भर भारत अभियान, जिसके अंदर करीब 20 लाख करोड़ रुपया राहत पैकेज के तौर पे दिया जाएगा। और ये 20 लाख करोड़ रुपए जो हैं ये भारत की जीडीपी का 10% हिस्सा है। और अभी तक ये बताया नहीं गया है कि ये पैकेज कहाँ पे यूज़ होना है, कैसे यूटिलाइज होगा। तो जैसे ही भारत के फाइनेंस मिनिस्टर इसके बारे में डिटेल देंगे तो उसके बाद ही एक्चुअल में पता लग पाएगा कि कहाँ यूज़ होगा। लेकिन जो एनालिस्ट हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस पैकेज का काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है वो लोन वेव ऑफ करने के लिए किया जाएगा जो माइक्रो स्मॉल मीडियम इंडस्ट्रीज़ ने ले रखा है एमएसएमई से। और जीएसटी रेट्स कम हो जाएंगे कुछ व्यापारियों के, क्योंकि व्यापार मंडल सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है, कुछ जो बिल्कुल लोअर तबका है वो काफ़ी प्रभावित हुआ है, तो उन लोगों के लिए यहाँ पे कुछ यहाँ पे बेनिफिट्स जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद ये कह रहे हैं कि इक्वल्स पाकिस्तान जीडीपी, ये जो पैकेज है अगर हम इसको यूएस डॉलर में कन्वर्ट करें तो ये करीब बनता है दो सौ two hundred sixty six US billion dollars. तो ये जो पैकेज है ये करीब 149 कंट्रीज जो हैं उनका इतना एनुअल जीडीपी भी नहीं होता, ये उससे भी हायर है। आप देखिए ये लिखा हुआ है higher than the GDP of 149 countries. जैसे हम बात करें वियतनाम, पुर्तगाल, ग्रीस, न्यूजीलैंड, रोमानिया, इन सभी कंट्रीज से कहीं ज़्यादा है। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो ये पाकिस्तान का जो एनुअल जीडीपी है वो करीब 284 बिलियन डॉलर का है और जो ये Stimulus package दिया गया है ये करीब 266 बिलियन डॉलर का है। तो ऑलमोस्ट ये सेम ही है। तो अगर हम बाकी का आगे बढ़ें तो twice the wealth of top 10 billionaires, जो भारत के सब टॉप 10 रिचेस्ट पर्सन है, अगर हम उनकी संपत्ति को जोड़ भी दें तो वो करीब बनती है 147 बिलियन यूएस डॉलर्स। और जो हमारा Stimulus package दिया गया है वो है 266 बिलियन डॉलर। तो ये करीब 1.8 टाइम्स जो है ये बिगर है अगर हम कंपेयर करें जो टॉप 10 रिचेस्ट पर्सन है उनकी उनकी वेल्थ से। और अगर हम एशिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन को देखें, मुकेश अंबानी जी को, अगर उनकी हम वेल्थ से कंपेयर करें तो उनकी वेल्थ से ये करीब फाइव टाइम्स उनकी पर्सनल वेल्थ से, जो पर्सनल है उनकी अपनी, उससे फाइव टाइम्स ज़्यादा है। उसके बाद देखें equals market cap of JP Morgan and Mastercard. हमें पता है कि ये दो companies JP JP Morgan and Mastercard, ये दोनों इंटरनेशनल मार्केट की दिग्गज कंपनियां हैं, इनका अपना मार्केट कैप भी काफ़ी बड़ा है। तो ये जो package है ये करीब इन कंपनीज के मार्केट कैप जितना ही है। तो जेपी मॉर्गन का जो मार्केट कैप है वो भी 287 बिलियन डॉलर के आसपास का है, सेम मास्टर कार्ड का भी इतना ही है। तो इनका जो जो package दिया गया है वो इन कंपनीज के मार्केट कैप के बराबर है। उसके अलावा अगर हम देखें कि ये जो Stimulus package है ये global companies such as Intel, Verizon, Coca Cola and Pfizer, उन उनकी मार्केट वैल्यू से भी कहीं ज़्यादा है। उसके अलावा हम देखें कि 17% ऑफ बीएसई मार्केट वैल्यू। अब बीएसई जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, उसके ऊपर जितनी भी कंपनीज लिस्टेड है, अगर हम उनका टोटल मार्केट कैप देखें, टोटल मार्केट कैप देखें तो वो टोटल 121 लाख करोड़ रुपीस बनता है, 121 लाख करोड़ रुपए बनता है। और जो मोदी जी ने package दिया है वो 20 लाख करोड़ रुपए का है। It means जो बीएसई के ऊपर टोटल कंपनीज लिस्टेड है, अगर उन सभी को मिला के देखा जाए तो 121 लाख करोड़ बनता है। और ये जो 20 लाख करोड़ है ये 17% है उन कंपनीज की मार्केट वैल्यूएशन का। उसके अलावा अगर देखें one third of Jan March fall in stocks. अब देखिए जैसे कि हमें सभी को पता है कि जनवरी से लेकर मार्च के बीच में कम से कम 50% तक जो है वो मार्केट नीचे आ चुकी थी, काफ़ी लोअर पॉइंट्स पे नीचे गई थी वो। तो उसमें जो करीब वेल्थ थी वो 58 लाख करोड़ रुपीस नीचे चली गई थी, जो भी स्टॉक उसके ऊपर लिस्टेड थे बिटवीन जनवरी 17 टू मार्च 23। इन दिनों के बीच में मार्केट ने करीब 58 लाख करोड़ रुपए नीचे चली गई थी। तो अगर हम Stimulus package का देखें तो ये Stimulus package जो है ये रफली वन थर्ड है 58 लाख करोड़ रुपीस का। उसके बाद देखें 10 टाइम डिवेस्टमेंट टारगेट। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए कुछ डिवेस्टमेंट टारगेट ले रखे थे, जिसमें उन्होंने करीब 2.1 लाख करोड़ रुपीस जो थे इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह में उन्होंने इन्वेस्ट करना था। तो लेकिन अभी कोविड-19 की सिचुएशन आ गई है, तो इस केस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी जो package लॉन्च किया है वो 20,000 करोड़ रुपीस, 20 लाख करोड़ का है, जो कि टेन टाइम्स टेन टाइम्स बिगर है जो उनका अपना टारगेट था फाइनेंशियल ईयर 2021 का। तो फिर गवर्नमेंट ने अपने डिवेस्टमेंट टारगेट को रिवाइज किया है फाइनेंशियल ईयर 2020 के लिए, जिसको अभी उसको कर दिया है 65,000 करोड़ रुपीस, घटा के पैंसठ हज़ार करोड़ कर दिया है।
उसके अलावा देखें तो double the size of India's biggest listed firm. India की अगर हम स्टॉक एक्सचेंज पे देखें तो जो सबसे बड़ी फर्म है वो रिलायंस इंडस्ट्री है, जिसकी जो नेटवर्थ है करीब 9,88,946 करोड़ रुपए की है। और ये जो फाइनेंशियल पैकेज है ये 20 लाख crore का है, तो ये लगभग लगभग डबल है। The package is worth double of the enterprise value of the India's most valued company Reliance Industries. तो देखा दोस्तों आपने कितने इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है कि कितना बड़ा पैकेज जो है वो मोदी जी ने भारत को दिया है यहाँ पे। अब देखना ये है कि ये पैकेज जो है कैसे कैसे डाइवर्सिफाई होता है, किस किस सेक्टर में इसकी यूटिलाइजेशन की जाती है, उसके बाद ही पता लगेगा कि मार्केट में कौन से सेक्टर में आपको आने वाले समय में तेज़ी जो है वो दिख सकती है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा और कमेंट करके अपने व्यूज़ भी आप ज़रूर बताइएगा। Thank you दोस्तों।